हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए video में। दोस्तों आज हमारे साथ हैं आज़ाद कुमार सिंह सर। तो इनका आबकारी निरीक्षक के पद पर जो है चयन हुआ है, वहाँ पर इनकी रैंक thirty seven thirty seven rank है सर, तो थर्टी सेवन रैंक के साथ इनका सिलेक्शन हुआ है। अभी PCS का रिजल्ट आप लोगों ने देखा 2021 का है, तो उसी में सिलेक्शन सर का हुआ है। तो इनसे आज इनकी स्ट्रेटजी के बारे में जानेंगे और साथ साथ आप लोगों के कुछ विशेष क्वेश्चंस होते हैं जो कि हमारे कमेंट्स बॉक्स में आते रहते हैं, तो उस पर हम चर्चा करेंगे आज की इस video में। बस आप लोग video को अंत तक देखते रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे video की रेगुलर अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलते रहे। सर सबसे पहले तो आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई
बहुत आभार, बहुत thank you sir.
Sir. सबसे पहला क्वेश्चन हमारा यही रहेगा कि मान लीजिए कोई छात्र तैयारी स्टार्ट करता है, कहीं ना कहीं आपने भी इस तैयारी की जर्नी में कदम रखा होगा, तो सबसे पहले कदम का जो है मोटिवेशन आपको कहाँ से मिला कि अब हमें इस फील्ड की तरफ जाना चाहिए?
मोटिवेशन का तो हमारे यहाँ एक पंकज कुमार वर्मा सर आए थे, मैं उनसे 2017 में मिला था। उन्होंने परीक्षा रखाई थी अपने Coaching में, एंट्रेंस के लिए निःशुल्क Coaching कराते हैं वो। तो मैंने सर को देखा, सर की कार्यशैली को देखा, उनसे ही मैं इंस्पायर हुआ, उनसे मोटिवेट होकर ही मैंने इस परीक्षा को शुरू किया।
तो सर जो UppSC की जर्नी रही है तो उसके विषय में आपने अभी तक कितने एग्जाम्स वगैरह दिए हैं UppSC का?
मैंने PCS के ये मेरा फोर्थ अटैम्प्ट था और फोर्थ अटैम्प्ट में मैं सफल हुआ हूँ।
तो इसके पहले मतलब जो आपने एग्ज़ाम दिए हैं तो उनमें क्या चीज़ें हुई, मतलब Prelims में आपको प्रॉब्लम आई या फिर मेंस के एग्ज़ाम में?
दो हज़ार अठारह मेरा Prelims नहीं हुआ था, उन्नीस में मेरा मेंस नहीं हो पाया था, बीस में फिर मैंने परीक्षा में मेरा सी सेट की वजह से Prelims नहीं हुआ और इक्कीस में मैं सफल हो गया अंतिम तौर पर।
तो ओवरऑल जैसे कि आपको कई बार फेलियर का सामना करना पड़ा तो आपने एक एनालिसिस किया होगा कि हाँ गलतियाँ हमसे कहाँ पर हो रही हैं, तो मतलब आपको क्या लगा गलतियाँ कहाँ पर आपसे हो रही हैं?
तो गलती होना स्वाभाविक है, गलती होना ये दिखाती है आप में कमी है, वो आपके कमियों को दिखाती है कि आप यहाँ सुधार कर सकते हैं, संभावना इसी बात की बनी रहती है। तो जैसे पेपर फर्स्ट में अठारह में मेरा पेपर फर्स्ट में रह गया था एक दो नंबर से, तो वहाँ देखा था। उन्नीस में मेरा हुआ था फाइनल, मेंस में मेंस क्लियर नहीं हुआ था, बीस में मेरा सी सेट रुक गया था और इक्कीस में मेरा फाइनल सिलेक्शन हुआ।
सर आपका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है, मतलब आपने अभी तक कहाँ तक की पढ़ाई की है?
जी, मैंने बीटेक किया है बैचलर्स में और मास्टर्स किया मैंने इकोनॉमिक्स में और एमटेक भी किया है मैंने अर्बन प्लानिंग में।
तो ये आपकी ओवरऑल जो पूरी जर्नी रही है इसका माध्यम क्या रहा?
जो ग्रेजुएशन था वो इंग्लिश मीडियम में था और मास्टर था वो भी इंग्लिश मीडियम में। इकोनॉमिक्स मेरा हिंदी मीडियम में, परीक्षा का माध्यम मेरा हिंदी है।
तो मतलब इसके पीछे कोई विशेष रीज़न, क्योंकि बहुत सारे लोग आज के टाइम पे क्या है कि जिनका हिंदी माध्यम है वो इंग्लिश मीडियम में जाना चाहते हैं, आपने स्पेशल इंग्लिश माध्यम, आपकी जो पूरी बैकग्राउंड रहा है वो इंग्लिश मीडियम में रहा है, फिर आपने हिंदी मीडियम क्यों चुना परीक्षा के लिए?
देखो, पर किसी परीक्षा में भाषा सिर्फ संवाद का माध्यम है। कोई ये कहे कि आयोग भाषा के स्तर पर किसी से भेदभाव करता तो ये गलत है। भाषा से सिर्फ संवाद और अपने विचारों का आदान प्रदान किया सकता है, तो भाषा ज़्यादा हिंडर नहीं है।
आप मतलब आपका क्या विशेष रीज़न रहा इसको चुनने का?
मैं हिंदी में अपने आप को ज़्यादा कंफर्ट और अपने आप को ज़्यादा समझता हूँ कि मैं ज़्यादा अपने आप, अपनी मन के विचारों को, भाषा को ज़्यादा अच्छे से बता सकता हूँ, तो मैंने इसीलिए हिंदी रखा।
तो इसके लिए आपने कहीं पर विशेष Coaching वगैरह की थी या फिर खुद से तैयारी आप कर रहे थे?
Coaching के स्तर पर हमारे अलीगढ़ में ही माली पुस्तकालय में सिविल सर्विस मार्गदर्शक के नाम से Coaching चलती है, जिसके संस्थापक डॉक्टर पंकज कुमार वर्मा सर हैं, जो एडीएम महाराजगंज में तैनात हैं फिलहाल अभी। और हमारे सर हैं यहाँ पर राजवीर सिंह जी और रिंकू भैया, ये तीन लोग यहाँ, दो लोग यहाँ पर अलीगढ़ में Coaching का संचालन करते हैं। मैंने यहीं पे Coaching किया, ये निःशुल्क Coaching है। यहाँ नहीं, यहाँ कोई फीस वीस नहीं है।
तो इसके लिए फीस वगैरह नहीं देनी पड़ती?
आप सिर्फ लाइब्रेरी का कार्ड बनवाएंगे, जो लाइब्रेरी के खाते में पैसा जाएगा, बाकी सब निःशुल्क है।
कितना पैसा पड़ता है लाइब्रेरी का?
शायद दो सौ या ढाई सौ रुपये के आसपास है। मैंने दो सौ ढाई सौ में बनवाया था, बस वही।
तो वही उतने में आप पूरी जो PCS की जर्नी होती है आप पूरा कंप्लीट कर सकते हैं।
हाँ, यहाँ परीक्षा, यहाँ पर इस प्रांगण में बैठ सकते हैं, परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं, बस इतने ही।
तो सारे सब्जेक्ट्स मतलब पढ़ाए जाते हैं या फिर आ, कोई विशेष सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है यहाँ पे?
यहाँ सभी सब्जेक्ट की तैयारी की जाती है। जो लोग सेलेक्ट हो चुके होते हैं या जो लोग मेन से interview दिए होते हैं, वो यहाँ पर आकर के कर कक्षाएँ लेते हैं और बच्चों को निःशुल्क पढ़ाते हैं।
तो लगभग ओवरऑल मतलब कितना टाइम आपकी पढ़ाई पढ़ाई जब आप तैयारी कर रहे थे, कितना घंटे आप पढ़ाई करते थे? क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जब नए होते हैं तो उनके मन में कहीं ना कहीं ये डाउट होता है कि मान लीजिए हम तैयारी स्टार्ट करें तो कुछ लोग बोलते हैं पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह घंटे पढ़ें, तो हो सकता है बहुत सारे लोग की कैपेसिटी नहीं होती उतना। तो आपने अपनी तैयारी मतलब शुरुआत से और बाद में कितने घंटे कंटिन्यू की?
तो परीक्षा की तैयारी करते समय घंटों का तो चयन नहीं किया मैंने, कितना घंटा बैठ गया। हाँ, डेली बेसिस पर टारगेट बनाए थे, जो कंप्लीट चाहे दो घंटे में हो जाए चाहे चार घंटे में हो जाए, वो कंप्लीट करने के बाद छुट्टी, अपना फिर मैं पढ़ना वढ़ना बंद कर देता था। और ऑन एन एवरेज लगाएंगे तो आप आठ नौ घंटे बैठ जाती तैयारी, अच्छे मतलब प्रोडक्टिव घंटे लगाएंगे तो आठ नौ घंटे पर्याप्त। अगर कोई व्यक्ति छः घंटे कंटिन्यूस पढ़ता है तो हो जाता है।
तो सर जो आ, सबसे पहला फेज होता है, मान लीजिए कोई कंपटीशन की तैयारी करना चाहता है PCS की खासकर, तो जब से पहला स्टेज होता है सबसे ज़्यादा दिक्कत एस्पिरेंट्स को वहीं पर आती है। तो आपने Prelims की परीक्षा को लेकर क्या खास रणनीति अपनाई थी और बुक लिस्ट वगैरह क्या फॉलो की थी?
देखो, Prelims की परीक्षा के लिए मैंने NCERT पर रिलाई किया बेसिक्स के लिए, फिर उसके बाद स्टैंडर्ड बुकों को ध्यान में पढ़ा और उसके बाद घटना चक्र जो पुनरावलोकन आता है उसका अपना शॉर्ट नोट्स तैयार किया, बार बार उन्हीं को रिवीजन में लाया। बस Prelims के इतना कर लेंगे तो मेरा अनुमान, और करंट अफेयर, करंट अफेयर और NCERT और बेसिक्स Books और घटना चक्र को कर लेंगे तो आप ये मान लीजिए कि शत प्रतिशत आपका Prelims हो जाना चाहिए।
तो जो आप करंट अफेयर बता रहे हैं, तो करंट अफेयर के लिए कोई विशेष मतलब चीज़ें फॉलो की थी आपने?
करंट अफेयर के लिए मैंने अखबार किया था।
कौन सा पेपर?
मेरे पास दैनिक जागरण आता, दैनिक जागरण और वो जनसत्ता, और Coaching में, हमारी Coaching में करंट क्लास चलती है, शुभम सर हमारे यहाँ क्लास लेते हैं करंट अफेयर की, तो वो करंट अफेयर करा देते हैं।
और कोई विशेष मैगजीन वगैरह फॉलो की थी आपने?
हाँ, एक दो मैगजीन है, जैसे प्रतियोगिता दर्पण थी, विजन की आती है मंथली वो, और दृष्टि की भी आती है पतली सी, वो सब चीज़ें।
और सर जो इसमें जो सेकंड पेपर होता है सी सेट का होता है, काफ़ी सारे बच्चे फर्स्ट पेपर तो कर लेते हैं लेकिन सेकंड में भी दिक्कत आती है, ज़्यादातर बच्चे वहाँ भी फेल होते हैं। तो आपने उसके लिए कुछ विशेष रणनीति अपनाई थी, क्योंकि आप पहले सी सेट में शायद एक दो बार फेल हुए हैं, तो उसके लिए मतलब बाद में आपने कुछ चीज़ें बदलाव की थी?
मैंने सी सेट के लिए जो पूर्व में परीक्षा हुई है उसके जो लास्ट स्टेज के पेपर हैं उनको लगाया। अगर आप इतना लगाते हैं सही से तो आपका सी सेट हो जाता है।
तो कोई स्पेशल बुक आती है इसके लिए?
सर स्पेशल बुक से तो मैं तैयारी नहीं की है, मैंने जो लास्ट स्टेज क्वेश्चन पेपर आते हैं यूथ के आते हैं उनको ही देखा, उनसे ही मैंने किया।
ओवरऑल जैसे कि हम मेंस की बात करते हैं तो मेंस कहीं ना कहीं इतना हेक्टिक होता है क्योंकि लगातार आपके पेपर होने रहते हैं, तीन तीन घंटे आपको बैठ कर लिखना पड़ता है, तो उस हैबिट को मतलब कैसे डेवलप करें कि वहाँ पर जाके मतलब लिखने में हमें कोई प्रॉब्लम ना आए?
मेंस परीक्षा के लिए आंसर राइटिंग बहुत महत्वपूर्ण है। हमारे यहाँ Coaching में सिविल सर्विस मार्गदर्शक अलीगढ़ में मेंस की अपनी टेस्ट ही चलती है और यहाँ हम तकरीबन तकरीबन सौ कुछ पेपर लिखवा लेते हैं। हमारे यहाँ मैंने भी सौ पेपर के करीब हुए थे। मोहन भाई हैं हमारे डी वाई एस पी हुए, उन्होंने तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पेपर लिखे हैं, शायद डेढ़ सौ के आसपास पेपर लिखे उन्होंने।
हाँ,
तो परीक्षा पास करने के लिए आंसर राइटिंग बहुत मैंडेटरी है, वो करनी ही चाहिए। उसके बिना आप परीक्षा उत्तीर्ण करने की शायद ना सोच पाएँ।
तो आपको क्या लगता है कि आंसर राइटिंग मान लीजिए कोई कर रहा है, मान लीजिए कोई विशेष प्रश्न आया तो उसमें किन किन महत्वपूर्ण चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए कि हाँ ये ये चीज़ें कवर करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है?
देखो, कोई प्रश्न की जो दिया हुआ है उसकी मांग के अनुसार उसका बॉडी, उसका इंट्रो, उसका बॉडी और उसका कंक्लूजन होना बहुत कंपलसरी है। और बॉडी में आप फ्लो डायग्राम, चार्ट, मैप बना सकते हैं तो ज़्यादा बेहतरीन है, अच्छी बात है।
और उसके मतलब पूरे ओवरऑल जैसे कि पूरा मेंस का हम एग्जाम लेते हैं तो उसके लिए क्या पैटर्न आपने फॉलो किया था, बुक लिस्ट आप कुछ बता पाएँ तो?
मैंने मेंस के पेपर फर्स्ट के लिए हमारे यहाँ पूर्व में चयन गोपाल शर्मा जी हैं, उनके नोट्स को रिलाई किया, उनके नोट्स को मैंने पढ़ा और अपना भी नोट्स बनाया उनसे ही। तो ये सब। और हिस्ट्री के लिए मैंने मॉडर्न हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम, और भूगोल का तो मेरा भूगोल ऑप्शनल है ही, और आर्ट एंड कल्चर के लिए मैंने एन सी ई आर टी को देखा, बस इतना ही।
और सर जैसे कि जो हिंदी का पेपर होता है तो उसके लिए आपने कोई विशेष बुक पढ़ी थी?
ये हिंदी के लिए हमारे यहाँ राघवेंद्र सर के नोट्स हैं वो पर्याप्त हैं, मैंने उन पर रिलाई किया, उनको ही पढ़ा और परीक्षा हो गई।
तो ये जो आपकी Coaching की नोट्स वगैरह हैं तो क्या मार्केट वगैरह में भी मिलते हैं या फिर Coaching में जो बच्चे पढ़ते हैं उनको दिया जाता है?
नहीं, जो यहाँ हमारे यहाँ बच्चे पढ़ते हैं उन्हीं के लिए ही है, मार्केट में इसकी पब्लिसिटी या सेल नहीं होती है। जिसको भी लेने हैं वो यहाँ आके पढ़े, यहीं पर ले, यहीं पे मिलेंगे।
जी सर, thank you sir. मान लीजिए कोई छात्र तैयारी में आना चाहता है तो उसके लिए आप कुछ मोटिवेशन कुछ बताना चाहें?
देखिए, परीक्षा में आने के लिए मोटिवेशन एक चीज़ हो सकती है, लेकिन मोटिवेट सदैव बना रहना ये व्यक्ति पे अपने निर्भर करता है। उसने खुद को चुना है है ना, खुद इस परीक्षा में आने को चुना है। तो मोटिवेट यही है कि जो लोग हुए हैं उनको देखिए, उनसे सीखिए और संघर्ष करते रहिए, धैर्य रखिए, एक दिन आप सफल ज़रूर होंगे।
तो जैसे कि बहुत सारे लोग तैयारी करते हैं तो सबके साथ ऐसा होता है कि कुछ ना कुछ दोस्त हो गए या फिर घर वालों का सपोर्ट रहता है, तो आपके मतलब इस पूरी जर्नी में किन लोग का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है?
देखो, किसी परीक्षा को पास करने के लिए मेरा मानना है घर वाले आपके साथ हैं तो दुनिया की कोई विपरीत परिस्थिति आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती है। और मित्र मित्र तो बहुत अजीब चीज़ होती है, वो सभी के होते हैं। जैसे मेरे मित्र हैं सुनील सिंह हैं, जितेंद्र हैं, हेमंत चौधरी नायब तहसीलदार हैं, एक हमारे और मेरे दोस्त हैं शुभम कपूर हैं, मोहन कपूर भैया हैं मेरे भैया, और प्रदीप कुमार बिमल जी हैं एसडीएम हैं, और अरविंद भैया हैं नायब तहसीलदार हैं इस टाइम। इन सब लोगों का बहुत योगदान रहा। और हमारे sir doctor Pankaj Kumar Verma, Rajveer sir, Raghavendra sir और राकेश पटेल सर एडीएम हैं, अनिरुद्ध प्रताप सर हैं, अरविंद भैया हैं नायब तहसीलदार हैं, उन सब का मेरी परीक्षा, मेरी उत्तीर्ण होने में उनका बहुत योगदान है।
तो जैसे कि हमें जहाँ तक लगता है कि आपका जो ये पूरा संस्थान है या फिर आपने जहाँ से तैयारी की, हमने कुछ और लोग से बात की जो यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि पूरा ओवरऑल एक माहौल बना था कि जो कि एक पूरा अधिकारी वाला था।
इस माहौल का निर्माण करने के एक निर्माण करने में डॉक्टर पंकज कुमार वर्मा सर का ही हाथ है और उसको संचालित और सुचारू रूप से बनाए रखने में रिंकू भैया और राजवीर सर का पूर्ण पूर्ण योगदान है। उनकी बिना सफल होना शायद मेरे लिए सपने जैसा ही रहता। उनका मेरी मेरी तरफ से बहुत आभार, क्योंकि उनके प्रयासों से, उनके मार्गदर्शन में मेरी तो क्या, मेरी आने वाली तीन पुश्तों की शायद समय सुधर गया, तो उनके लिए बहुत आभार मेरी तरफ से।
जी सर, आपने हमें इतना अपना कीमती समय दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आपका आभार जो आप यहाँ तक आए, आपका हमारे शहर में पूरा स्वागत है और आगे भी रहेगा। Thank you.
जी सर, तो दोस्तों आप लोग को आज का video कैसा लगा आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना, एंड video अच्छा लगा तो video को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।